जिस पंजाबी देख देख दे हुए साय दर्श कानु मेरे उलो प्यार भरी सच्छी काल तोड़ा स्वागत प्रोग्राम अजदा मुद्दा देविच मैं तोड़ी होस्ट आशमिता जिस तरह कल तोड़े नाल अपां एक चीज शुरू किती राइट आर्म ग्रीन बैंड जाद उत्थे जाके नहीं होना देनाल खड़ सकते बट अपां सॉलिडरीटी दिखा सकते हैं जिस तरह वक वक नेशन वाइड वर्लड वाइड प्रोटेस्ट हो रही है हन इस किसान अंदोलन नो लाके लोग की अपनी सपोर्ट दिखा रहे है वर डे लेवल ते साधी टीम बольшमिरीटी दोन नहीं हूंदा उँ किसान एनी कहना देके हाँ सरकार ने साधी हक दी गल रखिय है जित्थे किसाना दी हक दी गल लांदी है जोस्तरह तरह तनू पता होना है कलunovestre, डिसमबर नाइंध दी नेकस्ट वर्ड दी बैठक सिगी सरकार ते किसान लीडर्स यॉन किसान यूनियन लीडर्स जनाल के हुन ता उसान नू सरफ परपोजल सब्मिट करन ते अब आपने वालों मिलके देख देया कि किस तरह गे मूव फावर्वर्ड करना है सो अगर तुसी देखो एक तरह दा एह हुन स्टैंड आफ हो गया है कोई होर निगोशियेशन्स डिसकॉशन्स दी लोड नहीं लगदा एस सवे ले किसान यूनियन लीडर्स नू चाहिदी है उना नू सरफ इन तिन बिलना दा बिलकुल तुसी कहलो रपील चाहिदा है जो सरकार दी गल आंदी है उनना दी पॉजिशन दी गल आंदी है बिकुस ए जो मन्च है ए साड़ी है थे ड्यूटी बन दी है सारे साइड्स नू कवर करना हर एक तुसी कहलो मसले देविच जो भी पार्टी इन वाल्ट हुन दी है उनना नू अवाज देन दा मौका रखन इस मन्च थे सो उस कोशिश दे विच जित है साड़ी अफकोर्स किसान यूनियन दे लीडर्स देनाल बहुत ही जादा गल हो रही है जो सपोर्ट कर रहे है इस मुद्दे नू प्रोटेस्टर्स उनना देनाल भी गल हो रही है जदो न्यू यॉक बेस्ट इंडियन काउंसल वलनों साननू इंविटेशन आया के तो अदनाल बै कि अपा इस मुद्दे थे अपने विचार रखना चांदे है उस चीज नू अपा एक्सेप्ट किता सो इथे मैं तो नूए दसना चांदिया है हुने मैं तो अदनाल लाइव जूरिया है तुसी कॉल करके मेरे नाल इस प्रोग्रम दे विच अपने सवाल अपने कॉमेंट्स रख सक देओ जो ए इंटर्वीव हुए है इंडियन कांसलेट आट नू यॉर्क कांसल जेनरल भी तो आडी लाइव कॉल्स चुकांगे साड़े दस बजे तक मैं ए तौनू इथे ओपन इंविटेशन देना चांदिया है तक पावें कांसल जेनरल साड़नाल इस प्रोग्रम दे विच लाइव नहीं सके अज उनानू अपा दस यासी तुसी साड़नाल लाइव जूरो ताके साड़े विवर्स तो आड़नाल ड्रेक्ली गल कर सकन अज ओ लाइव साड़े नहीं जूर रहे बट एस प्रोग्रम दी रिकॉर्डिंग उना तक पॉंचेगी तुसी कॉल करके अपने क्वेस्टिंस रख सक देओ प्रोग्रम दे विच मैं सरफ एही बेंती कर दियां अपने क्वेस्टिंस नू रख हो ताके उना दा जवाब कोई कंक्रीट ते प्रोड़क्टिव तरीके नाल तौनू मिले बट अधर दन दा जो तुसी हून देखन जा रहे हो साधी कॉन्वर्सेशन हुई आज चौंसल जेनरल रंधीर जैस्वाल देनाल इंडिन कॉंसल इन नेक्स्ट पोर्शन प्रोग्राम दा प्री रिकॉर्ड़ड हैगा बट ए हुने लाइव चल रहे है प्रोग्राम ते तुसी कॉल करके अपने क्वेस्टिंस अन एर पुछ सक देओ एक क्वेस्टिंस जुरूर कांसल जेनरल तक पहुंचाए जानगे ते उना देनाल ए भी के जो साथे विवर्जे क्वेस्टिंस हन तौड़े ले तुसी उना नो जुरूर आंसर करन दी कोशिश करे हो इस प्रोग्राम तो बाद सो इत थे चोटी जी ब्रेक ले रुख देयां लाइव तौड़नाथ प्रोग्राम पेश करेयां कांसल जनरल रंधीर जैस्वाल न्यॉक सिटी तो साथ नाल जुरूदे आप ब्रेक तो सपार जस पंजाबी ती तीम पहुंची हैं न्यॉक सिटी इंडिन कांसलेट इन न्यॉक ते मेरे नाल बैठे हन अनॉरबल कांसल जनरल Mr. रंधीर जैस्वाल Sir, first of all, thank you so much for inviting us here. इन्ने एम मौके ते तुसी साथ नाल इस वनन न्यॉक सिटी नी बैठे हो In it of itself, this is a positive thing and साथे वीवर्स नु भूत इस चीज नु देख के खुशी हुई है के एडिसक्शन दो तर्फी हैगी That it's एक तरफ जो कसान, अंदोलन ते उना दी आवाज उना दे मसले इस मुद्धे विच उठाए जारे हैं ते दुझे पास सरकार उस चीज नु सुनरी और ते रिस्पॉंड कारी है First of all, sir, welcome to the program, Satsirikaal Satsirikaal and Satsirikaal to your viewers, thank you for accepting our invitation, it's always a pleasure for us to be with Just Punjabi channel and with all your viewers Yes, sir, sir, Tussi Suddenalist program पहले जुर के, mid-October विच इन बिल्स नु लाइक एक ब्रीफ स्टेटमेंट दिती सी ओस टाइम Most time, इन बड़ी नवी प्रोटेस्स हलकी हलकी जी सानु वेखनू मिल रही सी, primarily इन पंजाब इन उसी कैसी के इन बिल्ना नु लाइके लोग का दी अंडर्स्टेंडिंग नी हैगी, ते लोग का अच खौफ है, डर है किसी नवी, किसी मॉडर्न चीज नु वेख के बत जिस तरह लोग की इस चीज नु समझनगे, ए प्रोटेस्स सबसाइड हो जानगी, ए सानु इन ने वड़े लेवल ते नही वेखनू मिलेंगी, हुन दो महीने बाद सिच्वेशन बिल्कुल पा कह सकते हैं उस तरह नही प्ले आओ हुई तोडे क्याल च्यू ए प्रोटेस्ट हले भी ने इनी तुसी कहलो वड़े लेवल ते सानु वेखनू मिल रहें ना के सिरफ दिली देविच, बाओट साइड आओड दिली देविच, बाओट साइड इड़े उस वाओग तो देश्वा हुई लेख वाट दिए वाट दिए अच्छों पाओट साम पूप गाओट से लिए वाट आओट साइड देविच, बाओट साइड देविच, बाओट से वाट पुद में पुद का ये मानना है, एक पूमुनिकेशन पुरी तरह से नही हुई है। ज़िष भी पारमर्स के। पर्मार्स के। पाह पात करना चा प्जूज ही साग्डी और हम आगार प्रीजिल्ट विसम्र श्री ज्री नर्न सींक हम अध्यूशन, क्योंड और च्छी स्वेजुड. on 9 December a meeting will be held again we have told the farmers that the government will examine all their demands it will be our attempt to reach a solution it would have been easier for us to reach a solution if we got suggestions from farmer leaders we will still wait for that so government is open, government has had several tritt paying for it the fifth round of engagement will happen tomorrow we are very positive In democracy, we are conscious of our responsibility as government. In democracy, everybody has a right to protest and a right to be heard. And we deeply respect that. Sir, तुसी दिमोकर सी दिल करे ह। लोगततर. दिया नू विदली अगल लाज दिमोकर सी सि व रुड किया जान दहा है. पट जिथे ए जो प्रोटेस्ट इन बिल्स दे खिलाफ डिवेलप हो रही है इंडिया देविच हुने भारत बंद स्ट्राइक हो के हटी है अलेज़िटली 25 स्टेट्स इस स्ट्राइक देविच हिसा इना ने लिपता अगर दिमोकरसी एक सिस्टम लोग का दी रपरसेंटेशन लेए उना दी अवाज नू सरकार तक पांचान लेए बनाया जाना है तुसी कह सकते हो इस विलेए दिमोकरसी इस अट प्लेए जिथे इन लोकी इन बिलना दी खलाफ हन सरकार सुन रही होना दी मंगानू खलाफ है विले छी दिमोगर ड्राफिट बनाया है अगिवा था थाफ़ जा कि अधन रचानंड़ अगे हैं। फिफ्ञ रूंड रापन, फिज बिए फिए एफ लाफ़ एट रापन, विए रही होपना चाहिक पूस्टाइश सब्सक्राइश को पूस्टाइश जिसके एक्षब एवर हैं एक्षब एकाश्पूर्णाश को इसका प्रशाश का बाता हैंता हैं एक लिए लग टो पीज को and I will read, we have said, quote, we have said that the MSP will continue, there is no threat to it. One was that issue, the other issue was of mandi, the mandi A, agriculture produce, marketing, corporations, the mandis, they will be removed. We have, in fact, no mandis are going to be removed. Our minister has again gone on record to say, we do not intend to affect the mandi in the states, they are not affected by the law either. So the mandis are going to stay, what is going to happen through these laws, the farmers has the choice to sell either in the mandi or if he gets a higher price outside it. It is totally for the farmer to decide where to sell his produce. Sir, I am so glad to see this farmer, the case of them, now in options, the Galkiti, right? That as per the new bills, every plant will be an option that you can sell your produce regionally, locally, state-wide, interstate-wide, nationally, internationally, and even tech. So, first, let me put the reforms in perspective. The government of India is committed to double farmer's income by 2022. This, it is our understanding, can be done only if we reform the agricultural sector. Now, in 1991, India embarked on a reform path. In the last 30 years, almost all segments of the Indian society have benefited. People in the manufacturing sector, people in the industry sector, services sector, in the IT sector, knowledge economy, so on and so forth. One large segment of our population, which has so far not benefited from reforms, from liberalization, from globalization, and from global outreach, is the farmers. Why do you think that is, sir? Because of the over-revelation of the agricultural market in India, agricultural trade in India. Now, in India, you would realize, we are one of the largest food producers in the world, but our post-harvest losses, what is grown, but what is lost, it's all. And who loses? It's as high as 50%. And who loses? If your produce goes bad, obviously, the farmers will lose. In India, because our agricultural sector is not modernized, we still need a lot of modernization, new infrastructure, coal chain, facilities, supply chains, we have to process food. Our food processing is as low as 10%. Our share in global export market, agri-export market is only 2.3%. If we are to double it, triple it, and four times, we are to occupy 10% in the global agri-trade market, obviously, the income, the benefits will flow to the farmers. There will be backward linkages. Sir, I'd love to, I'd love to discuss some specific points in the bills, because as we all know too well, that in social media, there are many outlets, sometimes the main messaging is getting diluted, there is a lot of clarity on this, and you can clarify this, and you can clarify this. So, let's have a little break for you. Let's have a break for you, let's have a break for you. Indian Council in New York, Council General Randeer Jaswal. Sir, you can say that a little misconception about the average public is feeling frustrated, the frustration, the undulgence, the movement has developed in the country, abroad, and the government has made the clarification, the big misconceptions. देविच, सर इन बिल्स देविच तुसी सानु दस्यासी कुछ सिंपल चीजां जो पुरवाइड़ हैंगी ते कुछ चीजां जो नहीं अफेक्ट होंगी मैं चावांगी, just as a matter of record, साथे विविवर्स ले तुसी सानु ए दसो के की सेफगार्ड़ हैगा ते की चीज़ एफेक्ट होएगी इन तिन बिल्ना देविच Thank you, Shikta. Now, मैं ये बता हूंगा की कौन सी चीज़े will not happen So, MSP will not go away APMC, that is the Mandis, will not be closed Farmers land will not be taken away by anyone for any reason Buyers cannot make any changes to Farmers land So, the rights of the land of the Farmers will be protected They will be guaranteed as far as price risks are concerned and market risks are concerned Buyers cannot cheat Farmers Contractors cannot end agreement without full payment All these things are guaranteed There are issues about contract farming APMC Mandis will continue to work Farmers can sell in APMC Mandis or outside It is their choice So, there is an option They have the option of free market They have the option if there is higher price available somewhere there They are free to choose their option and if they get higher price the farmer benefits Farmers can fix price of produce even before growing it which happens in contract farming So, there is an assurity that money will certain income They are not subjected to vagaries of market or vagaries of nature Beforehand they can plan beforehand they know how much of earning they will get after two years, three years, etc. Buyers must pay on time or face legal action So, there is a legal protection also available for farmers Farmers can end agreements anytime they wish So, again, you know, the farmers are assured if there is an agreement which is not in their favor They can end anytime they want More investment and infrastructure will come As I told you earlier also We have government has set up new fresh agricultural investment infrastructure fund Something to the tune of 13 to 14 billion US dollars These will bring in new cold chain infrastructure Sorting, packaging, grading will happen at the farm gate at the village level Processing of food will happen at the farm gate All these things will bring new benefits to the farmers, to the produce And they will have higher income Also, it will create new jobs for people in villages and towns So, overall, it is our understanding It will have huge benefit on the lives of farmers And it is directly, it will serve our larger objective to double farmers' income in India by 2022 Sir, you know, the simple question here is You know, the simple question here is You know, in this simple word, you have explained You know, the simple words that the farmers' union leaders Negotiate, discuss and government Why do you think that the farmers' point is not the same To help you, make the tax decisions? In my opinion, there is a little lack of communication gap There is a little misunderstanding And there is little people in which it depends on the information There will be a free market in And there will be options. There are new things बातचीत होगी और हम लोगे अलग तिसान किसान हमारे बहुत प्यारे हैं तिस के अभिण अभिन देश के अभिन अभिन एंघ खंबा की तरह है और हम लोग वर्षक को हमेशा से यही मानना है UK, कि अभिन के हित में हम काम करें जु और और यह जो बिल्स हैं, यह जो एक्ट्स हैं, यह किसानों के हित में हैं. जी, सर, तौड़ा की जवाब है उना लेए, जो काफी इस चीज नो लेके चर्चा, खास करके सोशल मीडिया, ट्विटर ते, ट्रंडिंग एचीज बहुत फेलाई जा रही है, के एग गो बिल्स हैं, एक कॉर्परेट मूव है, के जिस तरह दें बानी एड़ानी इंफ्लुएंसे इस वेले सरकारते पहर हैं, ओ एक किसान, एक छोटे आम आदमी नो एक पसे रह के, कॉर्परेशन्स दे हक दी गालकार रहें, इस करके बिल्स किसान दे फेवर जना, एक कि अश्पिता जी, we had the same arguments in 1991 when we embarked on a reform process in India. We had protests from several quarters in India, there were views expressed that India will become slave to the large multinational companies, India will lose freedom, market will swallow everything, our companies, our industry, our manufacturing, everything will be destroyed, etc., etc., our freedom will be lost, quote-unquote, nothing of that set has happened. In the last 30 years, we have prospered, we have done better, our IT companies, our manufacturing companies, our technology companies, our talent pool, our pharmaceutical industry, our automobile industry, our biotechnology company, our space program, everything has prospered and today, we are in important, we are on growth trajectory, an important growth trajectory. India is looking forward to becoming, if we continue to grow at a higher growth by 2030 or so, the third largest economy in the world. Now, if we have to move in that direction, we have to attain higher growth rate, obviously, we need reforms and we need policy support. So, I feel that, you know, these reforms are to benefit everybody. Sir, just as a theoretical point, is it possible that you are an aggressive expansionist and outward-facing goals that you pursue without neglecting the small person and some of these domestic values that help protect the average citizen in a country? Yeah, but, you know, our challenge also is how do we raise the standard of living of people in villages? We have to raise purchasing power in villages, we have to give them more options, we have to raise their incomes so that they are, we have better socio-economic results as far as education is concerned, as far as sustainable development goals is concerned. So, government is committed, government has several programs, socio-economic, programs from Swachh Bharat to Beti Bachao, Beti Padhao, on education side, on Jan Jeevan Mission, where we are providing potable drinking water to every nook and corner of the village. So, there are a lot that is happening and we are always conscious of our responsibility towards the people in villages, towards the farmers. And if we have to raise their income, we have to raise the standard of living, I think this is the way to go forward. And I also like to tell your viewers that in case of Punjab and in other places in India, it is important that we grow high value crops, crops, it is important that we diversify our cropping pattern because after 30, 40, 50, 60 years of over-intensification and today we all talk of sustainable farming, to produce more from less, more produce from less water, etc. It is important that we have, we modernize our agricultural patterns, we modernize our agricultural techniques, so that we have our sustainable agricultural practice. You know, in the case of Punjab and several other parts of India, water table is going down. We also have the soil health is not up to mark because of several use of pesticides, etc. Those are some of the things in a long term, from a long term perspective, we have to rectify. We must also realize that we have to bring the benefits of digital market. You know, you and me were not buying so much on e-commerce, but today in the pandemic, we realized that e-commerce market is here to stay. It's a big market. Most of the time, it's cheaper buying on the e-commerce platform. So, the days ahead are going to be the days and years of digital technology, digital life, and I think we should bring the benefits of digital market, electronic market, to the lives of our people, to the lives of our farmers. Yes. Sir, coming back to this time, the Kisan Union leaders are prepared for the next meeting. We are on the ground in Delhi, which is on the ground, they have some updates that the Kisan Union leaders are not keeping the meeting today. They are only requesting a proposal from the government. They will internally meet and respond. How does the government respond? There are points that need to be discussed and a compromise that needs to be made. But the other side is saying that there is only one way forward for us. And there is no next meeting from the reporting that we are getting. We only want a proposal from the government. So, how can the government respond to this situation? I have said that the government is committed, remains committed to engage the farmers, to have a dialogue, to have a conversation. And we have to do things together. So, togetherness and consultation is the way forward. And we look forward to the farmers and the government coming together as our minister has gone on record. And we look forward to developments tomorrow. And we are hopeful that we will come together and we will win together. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Unfortunately, I have not yet to answer your questions. I have to ask you questions. My viewers would like to ask you to submit your questions. Can you submit your questions? Council General Rendheer Jaiswal. Yes, it is not that you can answer your questions. I will try to answer your questions. Sir, any closing statements before we wrap up this interview? You know, your presence here, there have been some protests outside of your doors. What closing messages do you have for our viewers before we go? You know, this consulate is an Indian consulate. As a country, we are wedded to democratic ethos and values. We always respect the right of protest of people. But we are also conscious that the right of protest should be peaceful in manner, should be exercised in a manner that is peaceful. And we are open to engaging people. So I hope we will find a common ground soon and will serve the interest of each and every segment of the Indian population better. Absolutely. A pleasure always. Council General Rendheer Jaiswal. It's so good to talk to you, sir. Thank you for inviting us to the consulate. We hope to hear from you soon and we hope that we will continue to see the support of democracy in this regard. We will continue to take a small break. We will continue to come to the council here. We will continue to come to the council today and in the government. We will continue to reach the government and to the government. So I am only to this, I have to ask for respectfully, to make any respect for those comments in this moment. We will continue to come to this peace in order. Yes, sir, sir. Sir, you are on air. Hello. उनना ने एनी फाक्समेंट कर रहे हैं उते बैठेने जिरा मोदी है वो अपना उनना जोब कीराओं ने बारते होया है कह रहे है कि सारे कुनून ने एक नहीं है जिने यह है मोदी ने एक मेरा हैगा मैसेज कि जहे चंगे यह मोदी मेरे कोड़े आजे मैं त्यारा जो बापस बिल ट्यारा है मेरा चोटा चोटा करके मेरा हथ भड़ करदken एवरे भ़ड मोदा बाद हुरे मैँ हसके लेलों जे सारे किसोना दिकनून वह वापस लेंदा न envision मांगी इसारा कम कर दो बन जे ओ हो नहीं मानदा किसानां वे जyunगने लागदे है कि बिल औ बापस क्यों नह तो बाद अपने दूसरी बाँ टाल वे तो फिर उसी उनों वह स्वाल करिये तुह तरह ली चंगा बाहां कटने या तरहाँ कटने तरहाँ कटने नहीं तो बहुत चंगे एक साहन वह जवाव दे रहे हैं जी अजी मोदी देख कैसे भी गालनों इननों मनननों त्यार नहीं ज़दों ताके सारे कनून वापस नहीं लेंदा लेके जो कांसलेर जैनरल अप इंडिया नीव यॉर्क जो तोड़ना एंट्रिव कर रहे हैं और गवर्नमेंट दे है के ने अपने नोकर ने उनने जो गवर कनून वापस लेख लेख जो जानता और घ्रवन किसानगे जोड़ी जानती है। जी किनोन बापस ले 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 के कहना बाटके रहो ये अपना जांपे मेकावला करो टुछा कावाना है कि कि अपनी याल टेख जो नहीं हो आपड़ा क्या है बीकल्स हार अपनी का लिगता करें बाट अच्छा कर रहें सारे संक्चानों किसान लानों वह गुरूजी का खाल सा वह गुरूजी की फटे तैंक यू मनोहर साब तुसी एक कॉमेंट रखेया एंड अपर डेफिनेटली इस चीज दिनाल सहमती रख देयां के जो किसान लीडर्स हन वो सिर्फ एक ही चीज चांदे है सवे लेकि बिल्स नू रपील किता जाए सास्रीकाल तुसी ओने रो अधिक का नून देवाट चांदे जमाख और यह जिनी बंदा मत्री कर सागड़ा वोदे ते कुछ नून देवाट गल्त चीज आं किया जड़ा अनाज दी खरीद जमाखोरी यह चिनी बंदा मत्री कर सकता अधिक कोई लगाम नहीं जी एफ सी आई सरकारी खरीद और ने बंद करनी है जो सरकारी खरीद रही किनी ते एमस्पी की करेगी जी अप पिहार देवेच यूपी देवेच एमस्पी हैंनी उत्तिक साना दा किया लगी नंबर दो थे एफ कौंसल आफ इंडिया कहके रहे बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ हाथ रास्च कटना हुई सी किये ना ने इंसाफ सता जी तर फिन दा स्वाइब 15 लाख दे जुमले तो इन दा कोई नहीं और मेरे क्याल देवच्च आज दी एस मीटेंग ते इंट्री वेच्ट पते सर्फ किसाना नो पी पेसाम जब्सक्राइब यह ड़िफिनलिया सर जिस तरह तुसी कॉमेंट रख यह के जो सरकार वलनों इस चीज ते कॉमेंट दिता गया है ओ बिल्कुल इस तरह के मैच नहीं करदा जो किसान यूनियन लीडर्स जो जथे बंदियां जो एक आम किसान एक आम आदमी जिस तरह तुसी साधनासांजी कीती है अंडर स्टैंडिंग इन बिल्लादी ओदे विच ते जिस तरह सरकार आनू दासरी है बहुत ही वड़ा फरक सानू लगदा है का सिस्रीकाल तुसी ओने रो हंजी सिस्रीकाल तुसी ओने रो अश्मीता जी हंजी हंजी दसो हंजी मैं आश्मीता बोल रही है तुसी ओन एर साधना लाइव प्रोग्राम दे विच गल कर रहे हो ताड़ा की विचार है जी जी मैं ओने नी तो अदिनाल सांजी और सकती हो इंफर्मिशन बट मैं तुन होड़ते पाके प्रोग्राम तो बात ओरनालो शेयर कर आँगी थैंक यू सिर्फ्री काल तसी ओने रो अजी सासिकाल जी शमीट जी दुस्ट है अध्र पाजव खराम छिकागो सिकाल शुक्टाइब ड्शहाब है यहां मेरे नहीं जी नमरेक ते है कि अगरेकुलचर इन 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 चॉटिशूशन is an occupation and central government or the union government has no right to make any rules on it because it is the state subject so it's my question is when it's constitutionally central government no love me take care of number two we are to talk good when you have a job or a state and to study grass produce on the air side equal Sarah raw product I read on a value as it is the girl career to start a play out to food processing plant in the country number 10 the agriculture करना ओर अग्रेबल्टर एक्सपर्स इंडिया थे पुझाब विच बहुत यादा है और अनने सावना ए रपोर्ट नादी मंदे दी स्वामी नाथन रपोर्ट इनने नहीं लोई और इसे करके थादा फार्मर्जा ओर जा ओर जा एक कम कठा हो गया ते नाओ और फाइनली बिजडी कांफलेक्ट रेजुशन है ओ एक स्थी एम जाएक हायरा ओफिसर गवर्मेंट सो करना ओ एग्रियेबल नी है थैंक यू जी थैंक यू सो मच तोडी कॉले ड़क्टर साब सुष्रिकाल तुसी ऑने रो है सब सिकाल सुष्रिकाल सुष्रिकाल सुष्रि तुसी बड़े तुसी रिच्टर बाड़ा रिट्रिवाए राइनली पर मनो बड़ी हरानी हुई के केदाजी एक एक जाए फ्यू थाउजन पीपर लग्खानों गंटी हों दी है एक सब्साओ मेरा कैनेगे असो के अटेस्टर के लिए केपी आटेए केपी सेंग ने एक अ कर देंगे लगा के एक सिमेजा के चार तो पांच लाक दे करीव उसे बड़े पहुंच चुक या ताही जिए एक ताहनी सी रहा है निगे लिए करेक्ट की लो मेते हो रही है एक एक एन्टी नो इस कैसा है इस है इस रेपरिजेंटर इस एपर चिंदेटर इस कार्ट इस न मेंबर शीगा डार्टर नर्मल बॉर्लाग कुना ने कांटेक्स नियोग चार कुंटल भी कुंटल के कर दी अवरेज भाई कुंटल औ कितो हों पन्job तो अवरे म कुझा था र के लुग मेंगर रिण रवबुश कुल टिर्ट शच पर दी अ की सिmmenय को था और अगरफ इंधाв कर मुझी आपकल उपकल विजी नए रगा पार्टी था जिए आप टुछ कर्वित कर्वार्म क करेंगे एंट पर शुरू किता सी ओजए प्रोग्राम पंगड साल बैला ओ लोकी इने बेजगार होई ओडान पजाब आके अप दी लाइबलिवड कर लैंलार्ट इसे ताम पे लै आर्मर सहाली केट साहडी मेर क की 12.5 PVC, no more. ताहर अकर का ऑनाल ऑने हा हुने का एक जरे क है 16 कर देह होंहिए, हो कि आलावाч? वल nuestras इस स्थरीB사를 सही की 12.5 přे लिध रहा हुआ हाुडोर 적े मेर का लिधा मेरा कि बैपेजू या कैन तेहा कैके क ses त् given др. तेले कर दो मुख सब्सक्राइब जी तूरेंटांची तूरेंट प्रेंट अच सद्थे रहे जाए हुआ अ ऍथा-थ थे जञा कि अजिए लिए कसे अनल्कॉल सद्थीलिए से अन्यारो हाँ मैंडम एखेलो सक्टाइब जी थिलया थे लेआए रहे हैं अभी जि एक नून बहुत चंगे ने जिड़े तिन ने आडींस कीते हैं उने पास चाहए रहे हैं भी सनुक चंगे तीज्ञांदी जांदी पाइदेदी सानु लोड़नी ते इंजी जाई उना अंसर भी अची फैदा लेना नहीं चाहून दे वह बाफस लेले बेगे ज़ु जी नी बहुत तोड़ा सादा बट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गा एक पुछरे ऐसे वेले के अगरे बिल इन्ने वदिया हन इन्ने इना दा बेनेफिट है एक छोटे किसान लेक मीडियम साइज वड़े किसान ले क्यों सारे किसान यूनियन लीडर्स जो के पड़े लि आदे लिखे बिजनेसमेन या जो इत्थे आके सेटल हुए हन प्रफेशिनल्स एडुकेटेड प्रफेशिनल्स ओ भी एदे खिलाफ हन क्यों वड़े वड़े एक्सपर्ट्स इस इंडिस्ट्री दे एदे खिलाफ हन इन चीजानू लाएके सानू कोई जवाब नहीं मिलिय हुए थिद्स्रिकाल तुसी आनेरो आटळिंगे अर्या जिकाल जी दस्व तुसी लाइव ओनेरो अजिए मैं इलकर में जो सिकाल जी देखो आप ऑनि आजरारीक तेको यिना जानने ठेया है कर दो कि अन्हां नग अर्फ जाना कोजिए कर रहा है कि तुषी आप आप आला गुछिए ने टुषी यह बहुत हैं वेलिड पोइट है सर तुसी कौन कि थो बोल रोड ती की तॉड़ा ना है गा मैं भी कालिफोनिया तो हर्विंदर खरब हो रहे हैं जी थैंक यू फर जॉइनिंग इस खेरा साब तुसी बहुत ही एहम इते पॉइंट रख्या है के जो निगोशियेशन हो रही हैं एदे विच आम पावर के रहाच हैगी सरकार दे विच पावर हैगी भी इस चीज नू ड टोड़ी प्लेयरस और हन जो सरकार दा हथ इस बिले शायद पुख कर एक डिरक्शन दे पासे अंड बाव औनी अंडानी और तो नहीं चाहिए गर कॉर्परेट एिक सला है धा दैन्य कॉर्परेशंक本 नू दू जी कॉर्परेशने तनाल करने चाहिए एक बिजनस थौरते ना के एक सरकारी, एक डेमोक्राटिक तौरते, अगर एक डेमोक्राइसी दा प्रोसेस नहीं चल रहा है, एक बिजनस दी निगोशियेशन हैगी, जाए दे दा सलूशन दा हल भी एक बिजनस साइड तो लबना चाहिए है सानू, बर जो थे बिजनस दी गालां दिया है, मैं उ तुसी जैस्वाल साव नो वलाके, कि अपना टाइम पी तुसी मैं समझने है, कि वोता सही टाइम नो नहीं गुजा रहा, जी जैस्वाल साव थे तुम डिमांड से, उना दी ओफिशियल डूटी सी, कि उना ने एही चीजां दस्रियां सानू, पर अनू तो अनू तो अनू सब्सक्राइब करने हैं, कि एक नून देखातर मोदी साव डिक्टेट कर रहे हैं लोग का नून को, देमोक्रेशी जा कोई मतलब नहीं है, किर्पा करके, जैस्वाल साव नो बेंती करो, कि वो अपनी तरफों, अमेरिका वनो एक बसंड के सारे इंडियन जो अमेरिका देविच रहे हैं, वह इना कनूना दे बिलकुल खलाफ हैं, और इस नू जे हो, इस नू रद कर दें, पां उस विच्छ सारे इंडिया दी पलाई हैं, थैंक यू बरी मच्छ, थैंक यू सो मच्छ, तोड़ी कॉल पावें तुसी के इस तरह दे विचार रख देओ, सानू, अप्रीशेट हुन दा जो तुसी कॉल करके साड़ना अपने अपने अपिनियन इस चीज दे, सांजे कर देओ, मिननू ता हर एक तरह दा दा फीड़बैक बहुत मैं वैल्यू कर दी हैं, तोड़ा, सो थैंक यू जिस तरह मैं कहा रही सी, जिथे एकॉनमी दे गालान दी है, सानू, सरकारवाल नो बहुत सुननू मिल रहा है, आज जैसवाल जी ने भी एक एया कि देखो, इंडिया लेए, भारत लेए, लांग टरम लेए, बहुत एकनॉमिक वैल्यू हैगी इन बिलना नो लाके, सो एद जानियत, अपा कह सकते है, जेपरडी विच हैगी इन बिलना नो लाके, बट बाकी सरकार किस तरह इन बिलना नो भारत लेए, बहुत रही पुट्रे करी है, ओधिज कोई सच्चाई हैगी भी, अगर अपा एकनॉमिक तॉर ते गल करी है, इस चीज नो लाके, कि एकनॉमिक बेनिफिट इन बिलना दा कोई हैगा इंडिया ले, इस चीज देना, उते ही मैं कुछ अपने नेक्स प्रोग्राम्स तॉर नो शेयर करांगी आन वाले दिना दे विच, कि किस तरह अगर अपा एकनॉमिक तॉर ते इन बिलना नो पढ़िये, समझिये, कुछ बहुत ही पढ अजाज़त देओ, सस्रेकाल